Hello friends, welcome back to our YouTube channel. अभी हम लोग यहाँ पे Asian paints लिमिटेड की एनालिसिस करेंगे और इस एनालिसिस में हम लोग देखने वाले हैं मंडे सेशन में किस तरीके से ये अपने इंपॉर्टेंट लेवल्स एंड टारगेट दिखा सकता है, प्लस इसका इम्पोर्टेंट प्राइस एक्शन कैसे रहने वाला है। अभी जैसा कि हमने लास्ट फ्राइडे यहाँ पे डिस्कस किया था कि किस तरीके से मोमेंटम करेगा, हमने बताया था कि ये बहुत दिनों बाद ये हैमर टाइप कैंडल बनाया है, तो अगर इसका हाई ब्रेक होता है तो हमारे लिए यहाँ पे लगभग लगभग 2949 का टारगेट आराम से देखने को मिलेगा और इस कैंडल का हाई 2975 तक का टारगेट देखने को मिल सकता है। ठीक है, तो ये लगातार 3 दिन यहाँ पे ऊपर गया, उसके बाद एक बड़ा सा कैंडल बना के, मतलब ये जो हाई था इसे टच करने के बाद बड़ा सा कैंडल बना के नीचे की ओर गिर गया है। अगर इसको हम लोग वीकली टाइम फ्रेम पे एक बार यहाँ पे देखेंगे तो वीकली टाइम फ्रेम पे हमें नज़र आएगा कि पिछले 3 वीक से लगातार यहाँ पे सेलिंग चल रही है। यहाँ पे 2 वीक रुकने के बाद बहुत ही अच्छा खासा नीचे की ओर गिरा है। जब ये मोमेंटम हुआ था तब मैंने आपको बताया था ये मोमेंटम एक्सपेक्टेड नहीं था, क्योंकि जिस तरीके से मार्केट गिर रहा था बहुत तेज़ी से ऊपर की ओर निकल गया था। कभी भी किसी के शेयर में बहुत फास्ट मोमेंटम होता है तो अगर उसमें गिरावट होती है तो तेज़ी से नीचे भी गिर जाता है। यहाँ पे 1:1 हमारा यहाँ पे अचीव हो चुका था, लेकिन फिर से ये जो लेवल था इसका यहाँ पे फिर से हम लोग को नीचे ब्रेक होता हुआ दिखा है और इन लेवल्स के आसपास हम लोग को ये नीचे की ओर टारगेट दिखा रहा है। अभी जब भी इसका 1:2 हम लोग को यहाँ पे मिल चुका है तो अभी यहाँ पे क्या होना चाहिए, अभी यहाँ पे एक हॉल्ट कैंडल बनना चाहिए, यहाँ पे वेट कैंडल बनना चाहिए, क्योंकि जिस तरीके से सेलिंग हुई है यहाँ पे अभी थोड़ा सा रुकावट होना चाहिए, जो कि मुझे एक्सपेक्टेड कैंडल नज़र आ रहा है। तो यहाँ पे नेक्स्ट वीक में एक्सपेक्टेड गैप अप कैंडल के लिए मेरे ख्याल से थोड़ा सा गैप अप ओपनिंग हो, उसके बाद यहाँ पे एक छोटा कैंडल यहाँ पे बनना चाहिए। उसके बाद फिर से अगर सेलिंग होगी तो हम लोग को अचंभित नहीं होना चाहिए, क्योंकि फिर 2700 के आसपास, मतलब 2680 90 के आसपास का हम लोग को एक टारगेट देखने को मिल सकता है एक वीक यहाँ पे रुकने के बाद अगर ऐसा नीचे आता है तो ठीक है। अदरवाइज नेक्स्ट वीक में मुझे यहाँ पे एक वीक का यहाँ पे हॉल्ट कैंडल दिख रहा है। अगर हम लोग अभी डेली टाइम फ्रेम पे अगेन चलते हैं, डेली टाइम फ्रेम पे अगर हम इसको फिर से देखेंगे तो डेली टाइम फ्रेम पे हमको क्या नज़र आ रहा है कि इतने दिनों से यहाँ पे वॉल्यूम नहीं था, ठीक है, बहुत ही छोटे-छोटे वॉल्यूम पे काम चल रहा था, बहुत ही कम सेलिंग चल रही थी, लेकिन अभी पिछले 2 कैंडल में बहुत ही अच्छा खासा वॉल्यूम निकल के आया है। मतलब इस कैंडल को देखने के बाद बहुत से लोगों ने यहाँ पे गैप डाउन ओपनिंग हुआ और तुरंत सेलिंग हुआ है, मतलब यहाँ पे बाइंग हैपनिंग हुई ही नहीं है। और अगर ऐसा है तो यहाँ पे सेलर्स बहुत ही अच्छे तरीके से बैठे हुए हैं, तो अगर यहाँ से ये ऊपर की ओर जाएगा तो फिर से अगेन एक सेलिंग प्रेशर हम लोग को देखने को मिल सकता है। लेकिन जैसा कि मैंने अभी बताया, वीकली टाइम फ्रेम पे हम लोग को जिस तरीके से एक हॉल्ट कैंडल मिलना चाहिए उसी तरीके से डेली टाइम फ्रेम पे हम लोग को हॉल्ट कैंडल देखने को मिल सकता है। हो सकता है यहाँ पे ये इस तरीके से टाइम स्पेंड करे पूरा वीक एंड उसके बाद नेक्स्ट वीक में ये फिर ये डिसीजन लेगा इसको नीचे जाना है या ऊपर। ज़्यादा तो यहाँ पे चांसेस जो हैं, जिस तरीके से सेलिंग हो रही थी अभी ये फास्ट सेलिंग हुई है, तो हो सकता है यहाँ पे एक वीक रुके एंड उसके बाद हो सकता है ऊपर जाने के लिए कोशिश करे। अगर ऊपर नहीं जाएगा एंड ऊपर से फिर नीचे की ओर आके इन लेवल्स को ब्रेक करेगा तो तेज़ी से नीचे की ओर जाएगा, जैसा कि 2680 वाला लेवल है वो लेवल हम लोगों को देखने को मिलेगा।
15 मिनट टाइम फ्रेम पे देखेंगे तो आपको क्या नज़र आएगा, बहुत ज़्यादा सेलिंग के बाद हर बार यही होता है, अगर बहुत ज़्यादा सेलिंग हुई है तो मार्केट वेट करता है। इसी का लॉजिक हम लोगों ने वीकली टाइम फ्रेम पे यूज किया है और उसके हिसाब से 1-2 वीक यहाँ पे मार्केट रुकना चाहिए। अगेन यहाँ पे देखेंगे सेलिंग हुआ और मार्केट बहुत ही अच्छा खासा यहाँ पे रेस्ट कर रहा है, या फिर बोल सकते हैं यहाँ पे बायर्स सेलर्स में सेलर्स यहाँ पे बहुत ज़्यादा एक्टिव नहीं होंगे और बायर्स भी बहुत ज़्यादा एक्टिव नहीं है। लेकिन यहाँ पे अगर थोड़ा सा ऊपर जाने की कोशिश करता है तो यहाँ पे बायर्स एक्टिवेट होंगे और 2828 20 के ऊपर इसको लेके जाने की कोशिश करेंगे। लेकिन जब तक ये जो सेलिंग हुआ है उसका 50% ये ऊपर की ओर निकल नहीं जाता तब तक हम लोग इसमें बाइंग का कोई भी प्लानिंग नहीं करना चाहिए। अगर मान लेते हैं सेलिंग यहाँ से हुआ है और 50% से ऊपर निकल जाता है तो फिर हम लोग एक बाइंग का प्लानिंग कर सकते हैं, उसके पहले कोई भी प्लानिंग नहीं करना चाहिए। उसके बाद हम लोग को क्या करना चाहिए, अगर यहाँ पे सेलिंग होता है तो नीचे की ओर हम लोग को जो भी लेवल्स, इंपॉर्टेंट लेवल्स, टारगेट देखने को मिलेंगे उसे हमें देखना चाहिए। तो हम लोग मंडे सेशन के लिए इंपॉर्टेंट लेवल्स एंड टारगेट की अभी बात कर लेते हैं। तो मंडे सेशन की बात करेंगे तो लगभग लगभग आपको अभी ये 2780 को ब्रेकडाउन होने देना चाहिए, ठीक है, नीचे की ओर। और अगर 2780 का ब्रेकडाउन होता है नीचे की ओर तो हम लोग को टारगेट क्या मिलेगा उसे हम लोग देख लेते हैं यहाँ पे। तो अगर ये हमारा ब्रेकडाउन नीचे की ओर होता है तो नीचे की ओर जो हम लोग को टारगेट मिल सकता है वो लगभग लगभग 2758 तक का हम लोग को टारगेट नीचे की ओर देखने को मिल सकता है। नीचे की ओर देखिए 84 के बाद हो सकता है यहाँ पे 64 का टारगेट देखिए, उसके बाद 58 तक का टारगेट हम लोग को देखने को मिले। ऊपर की ओर अगर आप बात करेंगे तो ऊपर की ओर देखेंगे ये यहाँ पे इनसाइड कैंडल बना था, राइट, यहाँ पे ये इनसाइड कैंडल है। जब तक इसके ऊपर का लेवल ब्रेकआउट नहीं हो जाता तब तक हम लोग ऊपर की प्लानिंग नहीं करेंगे। अगर इसका ऊपर का लेवल ब्रेक होता है, मतलब 2825 ये ब्रेक करता है, तो हम लोग एक टारगेट के लिए यहाँ पे बैठेंगे जो कि होगा 2842 के आसपास का, ठीक है, 2842 के आसपास का हमारे लिए ऊपर का एक टारगेट होगा। वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, पसंद आ रही होगी तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए होंगे आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you for watching this video.